सो हेलो गाइज, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं yes bank personal loan के बारे में। अगर आप yes bank में घर बैठे ऑनलाइन के माध्यम से लोन अप्लाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप कंप्लीट वॉच करेंगे। यहाँ पे आपको processing fees, GST fees, interest rate, loan apply step by step सारे चीज़ को जो है कवर कर दिया गया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है, सिंपली उस पर क्लिक करेंगे, रीडायरेक्ट जो है आप इस पेज पे आ जाएंगे। ध्यान रहे यहाँ पे जो है आप personal loan apply कर सकते हैं, बिजनेस लोन अप्लाई कर सकते हैं, व्हीकल लोन हो, एजुकेशन हो, यानी कि सारे टाइप का लोन जो है आप सबको यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ पे आने के बाद जो है आप सबको लोन वाले सेक्शन में जाना है। ऊपर में आपको यहाँ पे लोन का कैटेगरीज मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कंज्यूमर लोन दिया गया है, कंज्यूमर लोन पे आप क्लिक करते हैं, आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से इंटरफेस खुलता है। इसलिए आपको यहाँ पे फर्स्ट ही नंबर में personal loan मिल जाता है। यहाँ पे देखेंगे flexible repayment and instant approval with Yes Bank personal loan, ठीक है। यहाँ पे लोन अमाउंट जो है आप सबको 50 लाख तक मिल सकता है। इंटरेस्ट रेट स्टार्टिंग जो है 10.99% का दिया गया है। पार्ट पेमेंट फैसिलिटी अवेलेबल है और यहाँ पे टर्न ऑफ मंथ जो है आपको 72 मंथ तक का मिल जाता है। yes bank के अंदर लोन अप्लाई आप यहीं से कर सकते हैं और उसके बारे में जानकारी भी आप यहीं से कलेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम कुछ जानकारी कलेक्ट कर लेते हैं ताकि हमको आगे चल के कोई दिक्कत ना हो। यहाँ पे नो मोर का ऑप्शन मिलता है, इस पर हम क्लिक करते हैं, हमारे सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आता है। यहाँ पे जो है बताया जाता है फ्लेक्सिबल रिपेमेंट है, 1 मिनट में जो है अप्रूवल मिल जाता है। लोन ट्रांसफर डायरेक्ट आप अपने खाते में कर सकते हैं। रिपेमेंट करने का टाइमिंग भी जो है आप सबको यहाँ पे अच्छा खासा मिल जाता है। उसके बाद आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे जो है आप सबको डोर स्टेप बैंकिंग का सुविधा मिल जाता है। उसके बाद इसका फीस एंड चार्ज के बारे में देखेंगे तो यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे इंटरेस्ट रेट आप देख सकते हैं स्टार्टिंग जो है 10.99% से है और यहाँ पे लास्ट जो है आपको 20% तक इंटरेस्ट रेट देना होता है। यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस जो है अप टू 2% दिया गया है। यहाँ पे नीचे देखेंगे stamp duty and other statutory charge, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये हर एक स्टेट में अलग-अलग होता है। आपके स्टेट में जो लॉ का चार्ज होगा वही चार्ज जो है आप सबको वहाँ पे देना होगा। ये जो है हर स्टेट का अलग-अलग होता है। नीचे आप आते हैं तो यहाँ पे how to apply का ऑप्शन मिलता है। तो सिंपली चलिए अब हम अप्लाई करने के बारे में देख लेते हैं। अप्लाई करने के लिए जो है आपको एक स्टेप ऊपर आना है। ऊपर आते हैं, यहाँ पे जो है आपको ऑलरेडी एक कस्टमर यानी कि अगर आपका खाता इसमें है तो यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका खाता इसमें नहीं है, आप फर्स्ट बार जो है इसमें विजिट कर रहे हैं तो यहाँ पे न्यू कस्टमर का ऑप्शन मिलता है, रिक्वेस्ट एक कॉल बैक का, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप क्लिक करते हैं, आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आता है। यहाँ पे जो है आप सबको अपना नेम फिलअप करना होगा, यहाँ पे लास्ट नेम फिलअप करना होगा। ध्यान है जो भी यहाँ पे डिटेल्स फिलअप करेंगे वो अपने पैन कार्ड के बेस पे ही यहाँ पे फिलअप करेंगे। यहाँ पे अपना नाम और लास्ट नेम फिलअप करने के बाद मोबाइल नंबर आपको डालना होगा, ईमेल आईडी यहाँ पे आपको फिलअप करना होगा। उसके बाद यहाँ पे पैन कार्ड नंबर दिया गया है, तो पैन कार्ड के ऊपर जो नंबर होता है वो नंबर आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा। पैन कार्ड के ऊपर डेट ऑफ बर्थ दिया गया है, डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे अपना सिटी सेलेक्ट करना होगा। सिंपली यहाँ पे जो भी आप सिटी सेलेक्ट करेंगे उसके बाद आपसे यहाँ पे कंपनी नेम पूछा जा रहा है, यानी कि कौन से कंपनी में आप जॉब करते होंगे यहाँ पे आपको बताना होगा। अगर आप सेल्फ होंगे तो यहाँ पे सेल्फ भी आप फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। नीचे जो है आप सबको यहाँ पे मिनिमम इनकम दिया गया है, इस पर क्लिक करेंगे। आपको लोन कितना चाहिए यहाँ पे बताना होगा। यहाँ पे लेस देन फाइव लाख दिया गया है, फाइव लाख टू टेन लाख दिया गया है, टेन लाख टू ट्वेंटी फाइव लाख दिया गया। तो सिंपली यहाँ पे जो है आप अपने हिसाब से चूज कर लेंगे। उसके बाद जो है आप सबको यहाँ पे कैप्चा मिल जाता है I am not robot का। तो सिंपली इस बॉक्स को जो है आपको टिकअप करना है। टिकअप करने के बाद जो है नीचे आपको सबमिट का बटन दिखता है, सिंपली आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। सारे फॉर्म को फिल कर आप सबमिट पे क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म जो है यहाँ पे सक्सेसफुली सबमिटेड हो जाएगी। सबमिट होने के बाद जो है अब आपको यहाँ पे yes bank की तरफ से कॉल किया जाएगा और आपके लोन के संबंधित जो है जानकारी मांगा जाएगा। आपको वहाँ पे अपना डॉक्यूमेंट भी बताना होगा। अगर आपका डॉक्यूमेंट सही होता है तो आपको जो है ब्रांच बुलाया जा सकता है, या इस बैंक के फैसिलिटीज़ के अनुसार डोर स्टेप का जो सिस्टम होता है उसके, या इस बैंक के डोर स्टेप सिस्टम के द्वारा आपके घर पे कोई कर्मचारी विजिट करेंगे और आपका जो भी डॉक्यूमेंट होगा उसका केवाईसी कंप्लीट करेंगे और आपका जो भी पैसा होगा वो इंस्टेंट आपके खाते में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो इस प्रकार से जो है आप yes bank में लोन अप्लाई कर सकते हैं और लोन का एंजॉय आप काफ़ी इजी तरीका से ले सकते हैं। तो दोस्त वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म करेंगे। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रहा होगा। आप जान पाएंगे कि yes bank में किस प्रकार से लोन अप्लाई किया जाता है।